क्रिकेट की दुनिया यानि Game of Cricket में आपका स्वागत है Game of Cricket में आपको सबसे पहले मिलेंगी क्रिकेट से जोड़ी हर छोटी और बड़ी खबर क्रिकेट के हर नई अपडेट के लिए Game of Cricket को सबस्क्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि सिर्फ आपको मिले Game of Cricket की हर खबर सबसे पहले महेंदर सिंग धोनी के नेतरत में चेन्ने सुपर किंग्स इस सीजन जबर्दस खेल दिखा रही है और CSK ने अब तो प्ले आफ के लिए भी कौलिफाई कर लिया है इस सीजन चेन्ने की सबसे खास बात ये रही है कि जिस Sunriders हैदरबाद को कोई भी टीम नहीं हरा पाई उस S.A.R.C. को चेन्ने ने दो बार हराया पूरे में खेले गए दूसरे मैच में तो चेन्ने ने जबर्दस खेल दिखाया हलांकि इस मैच मेच जीत के हिरो अमाती राइडू रहे मगर धोनी के बगएर राइडू इस मैच में बड़ी पारी खेल कर भी हिरो नहीं बन पाते वो कैसे हम आपको बताते हैं महिंदर सिंग धोनी पंद्रवे ओवर की दूसरी बॉल पर मैदान में पहुँच गे थे और अगले पाँच ओवर तक क्रीज में मौजूद रहे लेकिन इस दोरान धोनी ने सिर्फ 20 रन ही बनाए ऐसा नहीं है कि धोनी सिर्फ इतने ही रन बना सकते थे इस सीजन धोनी का फॉर्म देखकर कोई भी कह सकता है कि आकरी ओवर्स में धोनी क्या कर सकते थे और कितनी जल्दी मैच खत्म कर सकते थे लेकिन धोनी ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया जब धोनी क्रीज पर आये तब चिन्ने को जीत के लिए 33 रन की जरूत थी और राइडू को अपने शतक के लिए 22 रन की अब CSK की जीत तो पक्की थी साथ ही धोनी चाहते है तो इस मैच को बहुत जल्द खत्म भी कर सकते थे धोनी इन दुनों आते ही बड़े शॉर्ट्स खेल रहे हैं और दो-चार छक्के मारकर धोनी मैच को आसानी से जिता देते और मैच को जल्द खत्म कर देते मगर धोनी ने ऐसा बिलकुल भी नहीं किया धोनी धीरे धीरे सिंगल लेकर राइडू को स्ट्राइक देते रहे और राइडू को अपना शतक बनाने के लिए प्रेरीद करते रहे धोनी लगातार राइडू से बात कर रहे थे और जैसे ही धोनी के पास स्ट्राइक आती धोनी सिंगल लेकर राइडू को स्ट्राइक दे दे थे अब राइडू भी पहला शतक होने के चलते थोड़ा साथ दबाव में थे लेकिन धोनी किसी भी जल्दबाजी में नहीं थे इसी वज़े से आखरी 43 रन बनाने में पूरे 5 ओवर लग गए जब राइडू और 90 रन पर पहुँच गए और जीत के लिए 14 रन की जरौती तब धोनी ने भी अपने हाथ दिखाना शुरू किया क्योंकि धोनी को अब पता था कि राइडू को शटक के लिए सिर्फ दो ही रन चाहिए तो थोड़ा सा अपना भी नैचुरल गेम खेल ले है दोनी ने 18 ओवर में एक छक्का मारा और दोनी ने अगले ओवर में भी एक चौका मारा और फिर सिंगल लेकर स्ट्राइक राइडू को दे दिया धोनी यहाँ पर भी छक्का मार सकते थे लेकिन उन्हों ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया और राइडु को शटक बनाने का मौका दिया और उसके बाद ही धोनी ने सिंगल लेकर मैचक को खत्म किया अब इस मैच में राइडू ने रन्तो बनाए लेकिन उनका शतक दोनी नहीं बनवाया ये साफ है कि मैच जीत कर और बड़ी पारी खेलकर भी राइडू हीरो नहीं बन पादे अगर दोनी उन्हें शतक बनाने का मौकान नहीं देते और अब राइडू भी दोनी की खुल कर तारीव कर रहे हैं